Penology and victimology में एम सी क्यू रिवाइज करो में पहला क्वेश्चन है, अपराध शास्त्र अपराध विधि विज्ञान की वह शाखा है जो अपराध के कारण तथा उनके निवारण से संबंधित है। यह किसका कथन है? ऑप्शन है आपके सामने डॉक्टर केनी का, दूसरा है ऑप्शन बी ऑप्शन है गिलिन का, सी है ऑस्टिन का और डी है सदरलैंड का। तो इनमें से ये कथन किसका है, कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ध्यान दीजिएगा, यहां पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, डॉक्टर केनी का कथन है। दूसरा क्वेश्चन है, इनमें से किस विधि शास्त्री ने यह बताया है कि कार्य को मानव आचार का भौतिक परिणाम बताया है, एक कृत्य के अंतर्गत अवैध लोप भी निहित होता है, शामिल होता है। तो ये किस विधि शास्त्री ने बताया है? ऑप्शन है आपके सामने रसेल ने, बी है केनी ने, सी है टेफ्ट ने और डी है टेपल ने। तो यहां पर आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहां पर आपका ए ऑप्शन सही होगा। रसेल ने ये बताया है कि कार्य को मानव आचार का भौतिक परिणाम बताया है और एक कृत्य के अंतर्गत अवैध लोप भी निहित होता है। तीसरा क्वेश्चन, अपराध विधि के अधीन किस प्रकार का कार्य है? ऑप्शन है आपके सामने, पहला है दंडनीय कार्य, बी है उपचारात्मक कार्य, सी है सुधारात्मक कार्य, डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? ध्यान दीजिएगा, यहां पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, दंडनीय कार्य। क्वेश्चन नंबर चौथा, अपराध वह है जो राज्य ने अच्छे या बुरे कारणों के कारण निषिद्ध कर दिया है, और ये किसका कथन है? ऑप्शन है आपके सामने बेंथम का, बी है ब्लैकस्टोन का और सी है ऑस्टिन का और डी है केनी का। तो यहां पर आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ध्यान दीजिएगा, यहां पर आपका ए ऑप्शन सही होगा। अपराध वह है जो राज्य ने अच्छे या बुरे कारणों के कारण निषिद्ध कर दिया है, ये कथन बेंथम का है।
पांचवा क्वेश्चन, अपराधी के अपराध को रोकने में कौन से तत्व सहायक हो सकते हैं? ऑप्शन है आपके सामने दुख, बी है उपहास, सी है निंदा का डर और डी है ये सभी। तो यहां पर आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहां पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, ये सभी।